जी जी लेकिन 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 क्या पॉलिटिकली प्रियंका ये सूट करता है
करने का प्रयास किया जा रहा
सर
आपको ये एजेंडा की एक तरफ दूसरी बात, दूसरी तरफ तीसरी बात, क्या ये एजेंडा सूट करता है? क्योंकि जहां तक amanatullah khan की बात है, एक विधायक है और उनकी गिरफ्तारी हो गई, लेकिन BJP अब कह रही है क्योंकि इस पूरे मामले के अंदर वक्फ इन्वॉल्व है, अकलियतों का वोट इन्वॉल्व है, इसलिए पूरा खेल तमाशा हो रहा है। Your take on this. और सुधांशु जी की बात का जवाब 50 सेकेंड्स प्रियंका जी।
एक तो एक तो मैं सुधांशु सुधांशु सर सुधांशु सर ये तो सुधांशु सर ये तो आप भी भली भांति जानते हैं, आप तो एमपी है और कोई कॉमन आदमी भी जानता होगा कि बकवास जैसा शब्द जजमेंट में नहीं लिखा होगा। और मैंने कहा था कि भाजपा की बकवास बातों का जवाब, ये मैं अब भी कह रही हूँ कि आपके लगाए हुए आरोप बकवास है सर।
है। हाँ तो फिर ये नहीं बोल
आप लोग जानबूझ के एक ऐसी पार्टी जो लगातार फ्री बिजली, 24 घंटा बिजली, महिलाओं को फ्री बस यात्रा, बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा, जो लगातार free health care model, free पानी, ये सब सुविधाएं दे रही है, सबसे कम इन्फ्लेशन पूरी इंडिया में, राजधानी दिल्ली में सबसे कम महंगाई, हाईएस्ट पर कैपिटा इनकम, उसके बाद एक सरप्लस बजट, इकलौती सरकार जो ये कर रही है, आप उनके ऊपर बार बार तोहमत लगाते हैं। क्योंकि जब आप निकलते हैं अब उत्तर प्रदेश में, जहां पे आपको लताड़ पड़ी है, वहां पे आपसे पूछा गया कि आप क्यों नहीं फ्री बिजली दे पाते। आपसे हरियाणा में पूछा जा रहा है कि आठ आठ घंटे के पावर कट 2024 में कैसे लग रहे हैं BJP की हरियाणा में, इसलिए आपको दिक्कत है, इसलिए आप आम आदमी पार्टी को रोकना चाहते हैं। हम लोग कट्टर ईमानदार लोग हैं। आपने arvindkejriwal जी को भी बिना सबूत के जेल में डाला है और इसका सबसे बड़ा प्रमाण क्या होगा?
प्रियंका प्रियंका जी, BJP को तो उत्तर प्रदेश में लताड़ पड़ गई, हरियाणा में BJP की पांच सीटें आई तो हरियाणा में BJP को लताड़ पड़ गई, दिल्ली में आपकी शून्य आई, पंजाब में आपका रिजल्ट खराब आया तो किसको लताड़ पड़ी?
प्रधानमंत्री मोदी, प्रधानमंत्री मोदी, हमारा तो ओनली टू गेन है, ये गिरे है ना, हम तो गेन ही किए, यही गिरे जा रहे हैं ना, क्योंकि ये लोगों की नजरों से गिर चुके हैं।
मतलब आप कह रहे हैं कि दिल्ली में आपका गेन है, आपने आपने कांग्रेस के साथ अलायंस कर लिया, उसके बाद आपकी सीटें नहीं आई, वो गेन है।
हमारा 10 साल का कंपैरिजन, हमारा 10 साल का कंपैरिजन करेंगे ना आप। हाँ, आप, आप, आप BJP स्पोक्स पर्सन सक्षम है।
तो पेन क्या होता है अगर गेन ये है तो?
अम, अमीश जी, अमीश जी वो, वो डिफेंड कर लेंगे, BJP स्पोक्स पर्सन डिफेंड कर लेंगे इस बात को, पर वो भी भली भांति जानते हैं कि दिल्ली, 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 आप बहुत स्मार्ट एंकर हैं, आपको पता है।
मैं उनकी डिफेंस की बात नहीं कर रहा, आपने अभी आपने एक लाइन बोली, आपने आपने बोला कि आपने नहीं, मेरा मेरा प्रश्न ये है कि ये BJP के लिए एक लर्निंग मैसेज है। नहीं नहीं देखिए, ये ये BJP के लिए लर्निंग टाइम है, लेकिन आम आदमी पार्टी के लिए कोई लर्निंग टाइम नहीं है, ऐसा तो नहीं हो सकता ना मैडम। पॉइंट ये है, मैं अनुराग को भी बीच में लेके आता हूं, लेकिन सुधांशु त्रिवेदी, बड़ा पॉइंट ये है, बड़ा पॉइंट इस समय ये है, पॉलिटिकली ईडी, और मैं ये बात बहुत जिम्मेदारी से कह रहा हूं, पर्टिकुलरली ईडी की कार्रवाई, क्योंकि जो 2024 का नतीजा आया जिसमें BJP का नंबर आ, उनको अपने बल पे मेजॉरिटी नहीं मिली, उसके बाद ईडी की कार्रवाई हमने सॉफ्ट होती हुई देखी थी, देखी, लेकिन अब ये कार्रवाई क्या दर्शा रही है?
नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये तो हर, वो तो आप
देखिए, मैं सिर्फ एक ही बात कह दूं, जो लोग ये आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं, अब जैसे प्रियंका जी ने कहा, एक फैक्ट और भी समझ लीजिए मैडम, ये देश में हाईएस्ट पर कैपिटा दिल्ली में है, उसका आम आदमी पार्टी सरकार से कोई लेना देना नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट के सारे एम्प्लॉयज यहां रहते हैं, ए ग्रेड के जितने भी हॉस्पिटल्स हैं सरकारी, वो सब सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं।
अच्छा
ये सब भी ध्यान रखना चाहिए।
सर, उससे नहीं बढ़ती सर, उससे नहीं बढ़ती पर कैपिटा।
ऐसा नहीं है तो चूंकि यहां पर सबसे ज्यादा पेइंग कैपेसिटी है, सबसे ज्यादा इंडस्ट्री है, सबसे बेहतर स्थिति है, इसलिए यहां पर है। और आप कह रहे हैं, और आपने जो कहा कि फ्री का देने की बात, तो अभी दर्शकों से देखिए ना, हिमाचल ने फ्री में दिया है, क्या स्थिति हुई है, तनख्वाह देने के लाले पड़ गए हैं।
नहीं सर, गलत कह रहे हैं। तो हमने ये एनवायरनमेंट दिया सर।
अभी अगर आप देखिए कर्नाटक ने फ्री में दिया है, एससी एसटी फंड से भी पैसा लेना पड़ रहा है, और उसके बाद वहां पानी की सप्लाई की जो हुई।
सर हमारे सरप्लस बजट है।
और इनकी मैं एक बात आप कह दूं प्रियंका जी, आप कहती एसीबी दिल्ली में आपके पास नहीं है चूंकि पूर्ण राज्य नहीं है, ये बताइए पंजाब में तो पूरी सरकार है, कितने भ्रष्टाचार खोल दिए आपने, कांग्रेस के ढाई साल हो गए, बताइए। खूब जोर जोर से आरोप लगाया था ना, वहां एसीबी भी है, पुलिस भी है, सब कुछ है, कितने आरोप लगा दिए, कितने चार्जशीट करवा दिए।
ओके ओके प्रियंका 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 का प्रियंका का मैं जवाब लूंगा, लेकिन अनुराग भदौरिया भी वेट करें।
यही है दिखाने के दांत और खाने के दांत और।
अनुराग भदौरिया, अनुराग भदौरिया, अनुराग अनुराग भदौरिया, पॉइंट यह है कि भ्रष्टाचार में किसकी नीयत में खोट है और जेल बेल का खेल जारी है।
जी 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 जी। देखिए, आजकल कमाल की बात है, ये को कहते हैं ना, झूठ के आगे पीछे दरिया चलता है, सच बोलोगे तो जेल जाओगे, ये हालत हो गई है। अब भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता इतना कहते हैं ना, तुम इत, हर बार झूठ बोलते हो, लेकिन इतना सच्चा झूठ बोलते हो कि जनता भी थोड़ा परेशान हो जाती है।
सच्चा झूठ?
ये देखिए, कहते हैं हम देश, हाँ, ये झूठ भी इतना सच्चे से बोलते हैं ना तो जनता सोचती है पता नहीं सच ही बोल रहे होंगे। आप सवाल सुन लीजिए मेरा, ये देखिए, बात करेंगे कर्नाटका, हाँ
तो नवाब सिंह यादव वाला सच्चा झूठ था जिसमें डीएनए मैच कर गया है।
वो डीएनए टेस्ट होता है, सच्चा झूठ क्या होता है?
आ रहा हूं, आ रहा हूं, आ रहा हूं। सरकार किसकी है? सरकार किसकी है? भारतीय जनता पार्टी। सुन लीजिए, अभी अभी पेट में दर्द होगा। सरकार किसकी है? भारतीय जनता पार्टी की। भारतीय जनता पार्टी की सरकार में बच्चियों के साथ अन्याय हो रहा है, जिम्मेदार कौन होगा? सत्ता वाले। जिम्मेदार कौन होगा? जो वहां के कन्नौज के SP साहब, उसको तो सर्वोच्च नागरिक का अवार्ड दे रहे थे उसको 4 अगस्त को, क्यों दे रहे थे आप भाई? इसके मतलब आप उसको बड़ा अच्छा आदमी मानते थे, तो आप अब जिम्मेदारी से लेने से आप अब चूंकि वो पकड़ा गया तब इसके उसके ऊपर डालना चाहते हो, अपनी जिम्मेदारी से भागना चाहते हो। माने जहां BJP की सरकार है वहां महिलाओं के साथ अन्याय होगा तो विपक्ष जिम्मेदार, और जहां पे विपक्ष की सरकार है, पश्चिम बंगाल और दूसरी जगह जहां अगर कोई अन्याय होगा तो वहां पे जिम्मेदार सत्ता पक्ष हो जाता है। ये कैसी दोहरी नीति लेके आए हो भैया? ये बताइए कि आप बार बार बात करेंगे कर्नाटका की, हिमाचल की बात करेंगे, दिल, दिल्ली की तो खैर आप बात करेंगे नहीं, पंजाब की करेंगे, पश्चिम बंगाल की करेंगे। भैया आप तो कहते हो कि हमारी तो आ, सीटें आई हैं, हम तो सत्ता में हैं, प्रधानमंत्री जी हमारे हैं, गृह मंत्री जी हमारे हैं, फाइनेंस मिनिस्टर हमारे हैं, केंद्र में हमारी सरकार है, देश में मेरी सरकार है।
जवाब ले लेते हैं,
फिर जब कोई इंसिडेंट होता है तो इधर उधर क्यों भागते हो? आप बताइए ना, उत्तर प्रदेश की बात कीजिए आप आप बात कीजिए उत्तर प्रदेश के अंदर में क्यों महिलाओं पर अत्याचार बढ़ रहा है, आप बात कीजिए बिहार में क्यों महिलाओं पर अत्याचार बढ़ रहा है, आप बताइए राजस्थान में क्यों महिलाओं पर अत्याचार बढ़ रहा है, आप बताइए।
ठीक है, जवाब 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 ले लेते हैं। ओके सुधांशु त्रिवेदी, सच्चा झूठ आप बोलते हैं, नवाब सिंह यादव में भी सच्चा झूठ है ये। ओके, आज डीएनए मैच कर है उनका, उन पे रेप का मुकदमा चलेगा।
कि महाराष्ट्र में क्यों भ्रष्टाचार बढ़ा हुआ है? ये अरे सुन तो लीजिए,
ओके ठीक है, आपने बोला पौने दो मिनट बोला, दो मिनट बोला, ओके सुधांशु थर्टी सेकेंड्स,
बिल्कुल बिल्कुल चलना चाहिए, बिल्कुल चलना चाहिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जवाब दे कि जन्माष्टमी के दिन भी दो, यानी दो बेटियों का शव क्यों झूला पा लटका हुआ पाया जाता है?
ठीक है ठीक है, वो विषय, एक सेकेंड अनुराग भदौरिया, आपने अपने विषय को रख लिया, सुधांशु त्रिवेदी की बारी है।
जवाब दे लगातार रेप क्यों बढ़ रहा है उत्तर प्रदेश के अंदर में? जवाब दे कि महिलाओं पर अत्याचार उत्तर प्रदेश में क्यों बढ़ रहा है? पैंसठ हजार पर साल महिला उत्पीड़न केस आ रहा है उत्तर प्रदेश के अंदर में, जवाब देना पड़ेगा।
अनुराग जी शांत, मेरा निवेदन स्वीकार करिए अनुराग भदौरिया, शांत। सुधांशु जी
अरे निवेदन स्वीकार करेंगे, लेकिन ये झूठ बोलेंगे तो मैं फिर शेर सुनाऊंगा इनको, फिर शायरी सुनाऊंगा इनको।
देखिए अनुराग भदौरिया, अमीश जी,
ठीक है, शायरी सुनाइएगा, तैयार रखिए शायरी,
अरे पहले आप ट्रैफिक ही खत्म कर लो।
अमीश जी,
शायरी तैयार रखिए और जवाब भी तैयार रखिए नवाब सिंह यादव पर।
नहीं नहीं नहीं, तैयार नहीं, इनसे पूछिए, इनसे।
ओके सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी।
अमीश जी, जो आपके करोड़ों दर्शक देख रहे होंगे, मिलियंस ऑफ व्यूअर्स जो देख रहे होंगे, वो समझ नहीं पा रहे होंगे कि ये कहना क्या चाह रहे हैं, क्या झूठा, क्या सच्चा और क्या गच्चा अभी साफ समझ में आता है। मतलब आपके पार्टी के नेता पे आरोप, आपकी पार्टी की नेत्री ने कहा कि 15 साल की बच्ची रात के शाम के समय कौन सी नौकरी मांगने गई थी, अब डीएनए सैंपल मैच खा गया। इसके बाद बेशर्मी की इंतहा है कि आकर झूठा और सच्चा वर्ड बोला जाए और फिर कह रहे भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, इसलिए इनका नेता जो अपने संस्थान में बुलाकर कुकृत्य करे।